देखो हमारे पस यह वाले कुश्चिन कैसे होगा इस में हमें क्या-क्या दिया हुआ है first of all we should know कि क्या-क्या दिया हुआ है RS की value दिया है right 5 km RL की value दिया है right 10 km VZ दिया है 50 volt और VS 2 दिया है कि 80V minimum है और 120V maximum है तो अगर voltage दो है तो current भी कितनी आएगी जीनर के gross दो current आएगी एक minimum और एक maximum क्लियर अब देखों यहाँ पर हम क्या लगाते हैं सबसे पहले देखते हैं कि इधर कितनी current flow होगी मैंने बताया था standard diagram में यहाँ पर आई या आई एस मालो यहाँ पर आई एस current flow हो रही है जीनर डायोड में कितनी current जाएगी आई जेट और load current में कितनी जाएगी आई एल तो अगर मैं यहाँ पर किर्चॉफ current लो लगाऊंगी तो क्या formula बन गया that is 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 equal to iz plus il राइट बन गया ठीक है अब हमें यह वाला formula यूज़ करना है इसमें मुझे क्या चाहिए जीनर current चाहिए राइट जीनर current के लिए मुझे load current पता होना चाहिए है ना अब according to arm slow v is equal to क्या होता है v is equal to ir तो v क्या होगा vl लोड current होगा तो il और r भी क्या होगा rl यह होगा बोलो यहाँ तक कोई doubt क्या हमें rl पता है given है rl 10 km क्या हमें vl पता है तुम देख सकते हो कि यह दोनो जीनर की voltage और load की voltage कैसे connected है दोनो पैरलल में connected है राइट पैरलल में तुम्हारी voltage क्या होती है हमेशा same होती है same होती है बोलो same होती है तो यहाँ से vl की value कितनी हो गई 50 il की value हमें निकालनी है rl की value कितनी given है 10 kg तो यहां से il की value आ गई कितनी आई यह किलो में है तो current कितनी आएगी मिली में आएगी that is 5 milli ampere got it तो हमारे पास क्या formula था is is equal to iz plus il जिसमें कि मुझे निकालना था और il हमने निकाल लिया कितना आ गया 5 milli ampere तक अब अगर हमें is की value पता लग जाए तो हमारा काम बन जाएगा आईजर निकल जाएगा back to the question अब is का क्या formula होता है एक standard formula होता है लिखलो चाहें is is equal to vs minus V out divided by Rs अब देखो यह formula ऐसे कुछ अलग से कुछ नहीं है आया कहां से formula तुम्हें पता है कि यहाँ पर हमने जितने भी voltage देंगे कुछ voltage यह consume करेगा और बाकि की voltage जीनर वोल्ट डायोट कंस्यूम कर लेगा राइट माल लो कि अगर मैंने यहाँ पर हंड्रड वोल्ट दी तो इसने 20 वोल्ट लेली बाकि की दोनों वोल्टेज यह तो पैरलल है पैरलल में voltage क्या सेम होती है तो यहाँ पर कितनी वोल्टेज आएगी वोल्टेज अक्रों जीनर कितनी आएगी वोल्ट तुमने टोटल दी उसमें से 20 वोल्ट इस रजिस्टर ने लेली जीनर के लिए कितनी वोल्टेज बची बोलो 80 वोल्ट बची हाँ माय तुमने टोटल तुम्हारे पास हंड्रड टॉफिस है तुमने दे दी कितनी टॉफिस बची तो हंड्रड वोल्ट तुमने टोटल सप्राई दिया है इसमें से मालो यह कुछ भी है डिवाइस इसने रजिस्टर ने 20 वोल्ट लेली तो बल्ब के लिए कितनी वोल्टेज बची ठीक है तो आई एस का क्या फ्रमला गया हूँ वी बचाल तो इसने कितनी वोल्टेज ली तेट इस वी एस माइनस वी आउट राइट वी आउट बोलो या फिर तुमने वी अल की टर्मस में लिका हुआ है तो आई एस इस इक्वल टूट वी एस माइनस वी डिवाइड ब़ए रस क क्लिया तो अभी यहां पर फॉर्मुला से निकालते हैं आइस का क्या फॉर्मुला अब बता है मैंने वी एस माइनस वी एल डिवाइड़ बाई आरेस क्या हमें वी एस पता है देखो वी एस पता है वी एस इस दर सप्लाई वोल्टेज एक बर 80 वोल्ट है और एक बर 120 तो 80 वोल्ट ले ले क्या वो मैंने एक एक्जामपल दिया था 100 वाला टैंडम तो वी एस कितने है 80 वोल्ट राइट वी एल कितने है 50 वोल्ट राइस की वेल्यू कितनी है फाइफ किलो तो यहां से इस कितना आ गया कितना आ गया जो भी आएगा 30 divided by 5000 राइट तो इसी तरह एक बर मैंने 80 वोल्ट ले ली एक बर मैं 120 वोल्ट ले लू तो यह कितना हो जाएगा अब बॉल्ट अब बॉल्ट वोल्ट ले लेते हैं तो 120 मैंने 50 डिवाइड़ बाइफ थाउजड तो यहां से कितना आ जाएगा बुलो यहां तक कोई डॉट तो यह 6 दूम्पेर आ जाएगा ठीक है अब दो source supply current है तो दो zinner current आ जाएंगी और हमें question में भी क्या चाहिए था दो zinner current चाहिए थी एक minimum और एक maximum तो वापस फर्मले में put करते हैं is minimum is equal to iz minimum plus il is minimum कौन सा है 6 mA ये 14 mA पता हूँ मुझे कम value किस की आई है 6 है 14 है 6 है तो minimum है तो यहाँ पर 6 लिख दे iz minimum की मुझे value निकालनी है il कितना है था हमारे पास हमने निकाला था 5 mA तो यहाँ से iz minimum की कितनी value आ गई that is 6 minus 5 is equal to 1 mA इसी तरह हमारे पास is maximum would be equal to iz maximum plus il होगा अगर is maximum है तो iz भी क्या होगा maximum होगा il same है is maximum कितना है 6 है फिफ 14 14 तो 14 और यहाँ से iz maximum कितना आ जाएगा that is 14 minus 5 is equal to 9 mA तो हमसे क्या पूचा गया था minimum value and maximum value of zener current आ गई हमारे पास एक बार मैं फिर से बतार हूँ देखो है हमारे पास दो formulas तुम्हें याद रखने है एक तो formula यह है यह बोलो यह बोलो एक की बात है एक is is equal to iz plus il यह तो simple तुमारे किर्चॉफ current low से ही आया है ठीक है तो यह दो formulas यूज़ करके हमें answers निकालने हैं अब इस केस में VZ और Vout दोनों ही क्या है Vout मतलब output voltage और output voltage हम हमेशे किस के across में ज़र करते हैं लोड के cross तो Vout बोलो या VL बोलो एक ही बात है notations तुम्हें हर एक बुक में हर एक question में different मिलेगी इसलिए confuse मत होना ठीक है इसमें हमने दो formulas यूज़ करें बस और इन दो formulas से answer निकाला है minimum और maximum पहले हमने load current निकाल ली फिर हमने IS minimum निकाला और IS maximum निकाला वहाँ से हमारे पास IZ minimum और maximum आ गया झाला है झाला है झाला है झाला है